तो नमस्कार दोस्तों, guide of mad में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आप लोगों का दोस्त अभिषेक और दोस्तों बात करते हैं आज फिर से एक और नई वीडियो की। VBA का ये थर्ड वीडियो है, इसमें हम लोग बात करने वाले हैं सेल में कैसे आप लोग लिख सकते हैं। जी हाँ, लास्ट क्लास में हमने बात की थी सेल में लिखने की, लेकिन आज हम बहुत सारे वेज सीखेंगे जिससे हम सेल्स के अंदर कैसे लिख सकते हैं, यानी एक्टिव सेल में कैसे लिख सकते हैं, अनएक्टिव सेल्स में कैसे लिख सकते हैं, सारे वेज की बात करेंगे। चार मेथड बेसिकली आज हम डिस्कस करने वाले हैं। वो चार मेथड मैं आपको बताऊंगा, जिसमें से दो मेथड जो हैं आप लोग को जनरली यूज करने पड़ेंगे और आगे आने वाली क्लासेस में आप लोग उन दो मेथड्स का बहुत ज्यादा इस्तेमाल करेंगे। तो वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो आप देख सकते हैं ये मेरी एक शीट है, इस पर मैं अब मैक्रो रन करना चाहता हूं। तो सबसे पहले मुझे यहीं पर ऑल्ट एफ ग्यारह प्रेस करना होगा। ऑल्ट एफ ग्यारह प्रेस करने के बाद मैं एक नया मॉड्यूल यहां से इंसर्ट कर लूंगा। तो नया मॉड्यूल मैंने इंसर्ट कर लिया और उस मॉड्यूल का नाम भी मैंने यहां पर दे दिया है, that is called cell referencing. अब मैं यहां पर क्या करने वाला हूं, सब्जेक्ट देने वाला हूं। तो चलिए सबसे पहले सब्जेक्ट लिख देते हैं। हमारा सब्जेक्ट है कि हम क्या करने वाले हैं, तो यहाँ पे लिखते हैं subject that is cell referencing. हम यहाँ पर Cell Referencing करने वाले हैं। इसको लिखने के बाद हमने यहाँ पर स्पेस दिया और अब दोस्तों यहाँ पर बात आती है कि अगर आप यहाँ पर किसी एक्टिव सेल में कुछ लिखना चाहते हैं तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको लिखना क्या है। एक्टिव सेल में अगर लिखना है तो आप यहाँ टाइप करिए active cell dot value. Dot लिखते ही जैसे ही आप डॉट लिखेंगे तो आपको बहुत सारे मेथड्स दिखाई देंगे कि आप लोग को डॉट लिखने के बाद करना क्या है, यानी उस एक्टिव सेल के अंदर आपको क्या करना है, आपको कमेंट लगाना है, आपको एड्रेस लगाना है, आपको एडवांस फिल्टर लगाना है, क्या करना चाहते हैं वो आप लोगों को मेथड्स बता रहे हैं। बहुत सारे मेथड्स आप लोगों को यहाँ पे शो कर रहा है। फिलहाल मुझे यहाँ पर वैल्यू लिखनी है तो मैं यहाँ पर वैल्यू पिकअप कर लेता हूँ। वैल्यू लेने के बाद आप यहाँ पे लिखेंगे इक्वल्स टू का साइन और उसके बाद बताएंगे कि आप इस एक्टिव सेल में क्या लिखना चाहते हैं। तो हमने यहाँ पे लिख दिया एक्टिव सेल में आप अभिषेक लिखना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपने अभिषेक दे दिया है। तो अब दोस्तों कैसे ये रन करेगा, तो बेसिकली इसके दो तरीके हैं। या तो आप यहाँ पर डायरेक्टली F5 press करें तो F5 से डायरेक्टली रन हो जाएगा, लेकिन दोस्तों F5 में एक दिक्कत यह है कि मान लीजिए एक्टिव डॉट वैल्यू के अंदर, एक्टिव सेल के अंदर मान लीजिए मैं दूसरी चीज लिखता हूं, इस बार मैंने एक्टिव सेल के अंदर 140 लिख दिया, तो अब क्या होगा, जैसे ही मैं F5 press करूंगा तो अभी ये मेरे को सिर्फ एक ही चीज एग्जीक्यूट करके दिखाएगा, मतलब फाइनल वे फाइनल जो चीज है वो है 140। यानी उसी सेल में मैंने दो चीजें लिखी थी, पहले अभिषेक लिखा था और 140, पर इसने मुझे फाइनल स्टेप दिखाया that is 140। और अब ये समस्या मेरे सामने यहां पर आ रही है कि 140 मेरा फाइनल एग्जीक्यूशन दिखा रहा है, अभिषेक नहीं दिखा रहा। तो इस प्रोसेस के लिए मुझे क्या करना होगा, मुझे अगर देखना है कि भाई अभिषेक भी देखना है और मुझे 140 भी देखना है तो स्टेप बाय स्टेप एग्जीक्यूशन करना पड़ेगा। तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, एक टूल बार की जरूरत पड़ेगी और वो टूल बार है that is debug tool bar. और डीबग टूल बार आप लोगों को यहां मिल जाएगा। डीबग टूल बार के अंदर आपको यहां पे मिलता है स्टेप इनटू का पॉइंट। तो आप देख सकते हैं डीबग टूल बार के अंदर आपको स्टेप इनटू का पॉइंट मिलता है, जिसका जो शॉर्टकट है वो है F8। और F8 का मतलब है कि आप चाहते हैं कि जो एग्जीक्यूशन हो वो स्टेप बाय स्टेप हो। तो स्टेप इनटू के लिए आपको प्रेस करना पड़ेगा F8। तो यहां पर आप क्या करेंगे, F8 press करेंगे। तो जैसे ही आप F8 press करेंगे, आप देखिए आपका F8 दोबारा प्रेस करेंगे तो आपका ये फर्स्ट जो अभी एक्टिव सेल है ये वाला जो टास्क है वो परफॉर्म होगा। जैसे ही F8 press कर दिया, देखिए आपका वो एग्जीक्यूट हो गया। उसके बाद F8 press करते ही 140 एग्जीक्यूट हो गया और ये सब्जेक्ट एंड हो गया। इस तरीके से आपका ये स्टेप बाय स्टेप एग्जीक्यूट होगा। तो this is the first method जो आपने देखा। चलिए दोस्तों बात करते हैं सेकंड मेथड की। अगर आप लोग किसी भी सेल में लिखना चाहते हैं और वो एक्टिव सेल नहीं है, बट एक्टिव सेल है तो आप कैसे लिखते हैं वो तो मैंने आपको बता दिया, लेकिन अगर एक्टिव सेल नहीं है तो कैसे आप लोग लिख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं। मान लीजिए आप यहां पर किसी अनएक्टिव सेल्स में लिखना चाहते हैं, तो अनएक्टिव सेल्स मान लीजिए आप लोग यहां पर कोई एक सेल लेते हैं, जैसे B5 लेते हैं। तो यहां पर आप अनएक्टिव सेल में कैसे लिखेंगे B5। तो मैंने लिखा ब्रैकेट के अंदर, स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर लिखा मैंने unactive cell that is B5, और B5 के अंदर मैंने बोल दिया डॉट वैल्यू, मुझे क्या लिखना है, B5 cell है उसके अंदर मुझे एक वैल्यू लिखनी है दैट इज कॉल्ड 70। तो मैंने यहां पर यह कह दिया। अब मैं स्टेप बाय स्टेप एग्जीक्यूशन करूंगा, उसके लिए मेरे को प्रेस करना है F8, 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 और जैसे ही मैं F8 press करूंगा आप देख सकते हैं B5 cell के अंदर ऑटोमेटिकली क्या आ चुका है, दैट इज 70। उसके बाद मान लीजिए कि अगर मेरे को इसी के साथ एक और चीज लिखनी है उसी रेंज के अंदर, मान लीजिए B5 के अलावा उसी के नीचे एक रेंज है, उसके नीचे मुझे लिखना है इंडिया, और अगर इंडिया लिखना है तो मैं यहां पर सेम वही प्रोसेस B6 से लेकर मैं यहां पे फॉलो करूंगा, B6 से लेकर मान लीजिए B10 तक। तो मैंने यहां पे किया B6 से B10 तक, मैं चाहता हूं कि मैं उसमें क्या लिखूं, दैट्स कॉल्ड, मैं उसमें लिखना चाहता हूं, सपोज करिए मैंने लिख दिया इज इक्वल्स टू, तो हमने ये लिखा इंडिया। अब मैं स्टेप बाय स्टेप एग्जीक्यूशन करूंगा तो F8, F8, F8 press करते हुए आप देखेंगे इंडिया आ चुका है। तो यानी अब आप देख सकते हैं ये है सेकंड मेथड जब आप अनएक्टिव सेल में लिख सकते हैं। तो this is the second method. चलिए बात करते हैं थर्ड मेथड की, और थर्ड मेथड कैसा है आइए देखते हैं। तो थर्ड मेथड क्या है, मान लीजिए आप अदर एरियाज में लिखना चाहते हैं। सपोज करिए इसका मतलब है कि ये ना आप ऐसे नॉर्मल तरीके से नहीं लिखना चाहते, आप इनके अलावा किसी अदर एरियाज में लिखना चाहते हैं, तो वो कैसे लिखेंगे, इसका एक और तरीका आपको मैं बता रहा हूं जो कि बहुत ज्यादा यूज होने वाला है और आने वाले टाइम पे आप इसी तरीके को इस्तेमाल करने वाले हो। तो चलिए इसके लिए आपको क्या करना है, सिंपल एक कॉन्सेप्ट फॉलो करना है, that is the third method is called cells. और जैसे ही आप सेल लिखकर ब्रैकेट डालेंगे, सेल्स लिखकर आप ब्रैकेट डालेंगे और ब्रैकेट डालने के बाद वो आपसे पूछेगा रो बताइए और कॉलम बताइए। जैसे सपोज करिए मैं यहां पर रो नंबर फोर्थ के अंदर column number four, column number five, row number fourth and column number five में कुछ लिखना चाहता हूं। तो row number four and column number five में मैं एक वैल्यू लिखना चाहता हूं, तो मैंने यहां पर लिख दिया row number four and column number five dot value. मैं उसमें क्या लिखना चाहता हूं मैं यहां पे बता देता हूं कि मैं वहां पर लिखना चाहता हूं, सपोज करिए इंडिया। तो मैंने इस तरीके से यहां पर बता दिया कि row number four and column number five उसके अंदर मैं एक वैल्यू लिखना चाहता हूं और मैं इस एग्जीक्यूशन करता हूं, उसको स्टेप बाय स्टेप एग्जीक्यूशन करता हूं। जैसे ही मैं स्टेप बाय स्टेप एग्जीक्यूशन करूंगा, जैसे ही मैं स्टेप बाय स्टेप एग्जीक्यूशन करूंगा तो आप देखेंगे कि row number four and column number five, ये देखिए कॉलम नंबर फाइव है that is E और रो नंबर फोर है ये रहा। तो इस row number four and column number five में एक वैल्यू आ चुकी है जो कि आप अभी देख पा रहे हैं। तो इस तरीके से आपने लिख लिया। अब दोस्तों इसके बाद एक और मेथड आता है जो बहुत ज्यादा यूज होता है आपके VBA के अंदर, जिसको आप आगे फ्यूचर में बहुत ज्यादा इस्तेमाल करने वाले हैं। मतलब रेयरली यूज होने वाला मेथड तो है जो ऊपर के दो मैंने मेथड्स आपको बताए, लेकिन ये जो दो मेथड्स हैं, पहला सेल वाला और दूसरा अब जो मैं बताने वाला हूं, ये बहुत ज्यादा यूज होता है। और वो क्या है चलिए देखते हैं। अगर मान लीजिए आपको ऐसे लिखना है, टाइप करना है किसी भी सेल के अंदर, तो आप इसके लिए यूज करेंगे एक method that called range, bracket में लिखेंगे सेल का नाम। सपोज करिए मैं यहां पर सेल का नाम लिखता हूं that is D six. तो D6 cell के अंदर मैं यहां पर लिखना चाह रहा हूं, क्या लिखना चाह रहा हूं D6 cell के अंदर, तो मैंने यहां लिखा इन्वर्टेड कॉमा में D6 cell और डॉट वैल्यू मैंने लिख दिया। और अब मैं उसमें लिखना क्या चाह रहा हूं, मैंने सपोज करिए मैंने उसमें अपना नाम, तो मैंने इस तरीके से वहां पर जो है अपना नाम लिख दिया अभिषेक। तो बेसिकली अब क्या होगा, D6 cell में अभिषेक लिखा जाएगा। साथ में मैं एक और चीज चाहता हूं कि D7 से लेकर D7 से लेकर D10 तक भी कुछ लिखा आ जाए। तो इसी के साथ में मैंने एक और चीज लिख दी कि D7 से लेकर D10 तक रेंज में मैं चाहता हूं कि मेरी एक वैल्यू आ जाए, that's called Mumbai. तो दोस्तों मैंने यहां पे लिख दिया है is equals to Mumbai. अब मुंबई लिखने के बाद अब मैं स्टेप बाय स्टेप एग्जीक्यूशन कर रहा हूं। तो ये स्टेप बाय स्टेप एग्जीक्यूशन करने के लिए F8 press करेंगे और F8, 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 F8 press करते हुए आप देखें लास्ट वाला जो प्रोसेस है उसके लिए मैंने यहाँ पर दिया था D6 में अभिषेक, और उसके बाद जैसे ही मैंने F8 press किया अगेन आप देख सकते हैं बाकी जो सेल्स बच गए उसके अंदर उसने मुंबई दे दिया। तो बेसिकली कहने का मतलब है कि आप लोगों को यहाँ पे सारे मेथड्स मैंने बता दिए हैं किस तरीके से आप किसी भी सेल में, आप एक्टिव सेल में कैसे लिख सकते हैं, अनएक्टिव सेल में कैसे लिख सकते हैं। और बेसिकली जो थर्ड और फोर्थ मेथड है काफी ज्यादा यूज होने वाला मेथड है जो कि आप फ्यूचर में यूज करेंगे। तो उम्मीद है कि आप लोगों को वीडियो अच्छे से समझ में आ चुका होगा और आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट भी अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई तो प्लीज इसे लाइक शेयर कर देना। चैनल पर पहली बार आया तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए कंटेंट के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए, सीखते रहिए guide of mad.